आर्थिक रूप से कोरोना काल में जब लोग बुरी हालत में थे, लोगों के धंधे पानी खत्म हो चुके थे, नौकरियां चली गई थी, लोग कहीं से कहीं जा नहीं पा रहे थे, खाने के लाले थे, उस दौरान रेलवे ने जो किराया बढ़ाया था, कई गुना किराया बढ़ाया था, जो प्लेटफॉर्म टिकट दस रुपये पाँच रुपये का था उसे पचास रुपये किया था। ये कारनामा कोई कम नहीं था, छोटी छोटी बात थी। इस बार जो कारनामा रेलवे ने किया है वो इससे भी बड़ा है। यानी कि मोदी जी के रेलवे जो के जो मंत्री हैं वो एक से एक कारनामे कर ही रहे हैं। हम अब अगर देखें तो इस बार नागपुर से एक ट्रेन निकली, मालगाड़ी अपने नब्बे कंटेनर लेके जब निकलती है, मुंबई के लिए निकलती है और सिर्फ एक हज़ार किलोमीटर का जो सफ़र है उसे पूरा करने में उसे सोलह दिन लग जाते हैं। हुआ यूं कि नब्बे कंटेनर लेकर एक मालगाड़ी नागपुर से निकलती है और जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट के लिए निकलती है, यानी कि जेएनपीटी मुंबई के लिए निकलती है। रेलवे कहता है कि ये चार फरवरी को ही पहुंच गई, जबकि ये ट्रेन वहां नहीं पहुंचती है और शिपिंग लाइन एजेंट्स को इस गा-, गाड़ी के बारे में कोई जानकारी नहीं है। चौदह दिन तक इस मालगाड़ी का कोई अता पता नहीं लगा। कॉनकोर के जरिए माल भेजने वाले व्यापारी परेशान थे कि आखिर ये गाड़ी गई कहां थी, उसका कोई अता पता नहीं था। लेकिन सोलहवें दिन ये गाड़ी मंजिल पर पहुंची। ये घटना बड़ी हास्यास्पद थी जिस पे कोई भी गंभीरता नहीं दिखाई गई। दरअसल हुआ ये कि देश में अभी ऐसी मालगाड़ी नहीं आई है जो लोको पायलट के बिना यानी कि खुद ही चल सके। करोड़ों के माल की बुकिंग के बाद जैसे ये ट्रेन जैसे लावारिस छोड़ दी गई थी, कोई स्टाफ या संबंधित मंडल से इसकी कोई सूचना किसी को नहीं दी गई। इतने बड़े मामले के लिए अब तक किसी ने जांच की बात नहीं कही है। और विश्वस्त सूत्रों के अनुसार करीब एक हज़ार किलोमीटर की दूरी के लिए लगभग तीन सौ किलोमीटर चलने के बाद ये गाड़ी थम गई, जबकि ये गाड़ी शेगांव में थमी तो उसी दिन करीब करीब मिलते जुलते ट्रेन क्रमांक के साथ एक दूसरी गाड़ी भी है जो निकल गई और वो जेएनपीटी के लिए चल रही थी। और इसी सिस्टम पर इस गाड़ी का नंबर सिस्टम में मिसमैच हो गया। लेकिन अगर मिसमैच हुआ है तो ये जांच का विषय है, जांच कौन करेगा। और जब ये पूरी घटना अखबार में छपी तब इसकी खोजबीन शुरू हुई और गाड़ी का पता चला। इतना भारी भरकम किराया लादने के बाद, यात्री सुविधाएं कम करने के बावजूद रेलवे की हालत खराब है। रेलवे कहता है कि वो लोगों को पेंशन नहीं देगा, वो रेलवे के जो कर्मचारी हैं उनकी लिए वो जो सुविधाएं हैं उनको कम करते जा रहा है। तमाम सारी बातें हैं। आप देखें तो जो बुज़ुर्ग यात्री है उनकी भी सुविधाएं कम कर दी उन्होंने। इतना सब करने के बाद भी रेलवे की हालत ख़राब क्यों है, जबकि यही वो रेलवे है जब लालू जी मंत्री हुआ करते थे, यही वो रेलवे है जब हर बजट में हर साल यात्री किराया घटाने के बाद भी रेलवे फ़ायदे में रहता था। और इतना फ़ायदे में रहता था कि विदेश के जो मंत्रालय हैं, विदेशी जो सरकार है, विदेशी जो मैनेजमेंट है, वो लालू जी को अपने यहाँ आमंत्रित करके ये जानना चाहता है कि आपने ये कमाल आखिर कैसे किया। और उस वक्त जो काम लालू जी ने रेलवे के साथ किया था, उसका सही इस्तेमाल जो किया था और जो उसका सही मैनेजमेंट किया था, उसकी वजह से रेलवे जो सही जगह पर पहुंची थी, मुनाफे में पहुंची थी, कई गुना मुनाफा हुआ। और ये जो महिला कर्मचारियों के लिए मासिक धर्म के दौरान पेड लीव की बात suprime court में उठी है, ये काम लालू यादव ने अपने मुख्यमंत्रित्व काल में बहुत पहले कर दिया था। उन्नीस सौ बयानवे से ही महिलाओं को दो दिन का अवकाश मिलता रहा है बिहार में, और कह सकते हैं कि भारत में पीरियड लीव की शुरुआत बिहार से हुई, जो उन्नीस सौ बयानवे में लालू प्रसाद यादव की सरकार ने महिलाओं के लिए स्पेशल लीव पॉलिसी लेकर आई थी। इसके तहत महिलाओं को दो दिन की पीरियड लीव मिलती थी और अभी भी मिलती है। पीरियड लीव के अधिकार को हासिल करने के लिए उस वक्त बत्तीस दिन का आंदोलन किया गया था महिलाओं द्वारा। जो हम ये कहते हैं ना कि जो रेलवे का स्वर्णिम काल था, वो यूं ही हम नहीं कहते कि लालू जी का वो काल, मंत्रित्व काल जो था, वो रेलवे के लिए स्वर्णिम युग था। आज की हालत अगर हम देखते हैं तो तमाम यात्री सुविधाएं कम करने के बाद भी कि आम आदमियों के जनरल कोच कम कर दिए गए, स्लीपर कोच भी कम कर दिए गए और एसी यानी कि महंगे वाले कोच बढ़ाए जा रहे हैं तमाम ट्रेनों में। अब वंदे भारत की अगर हम बात करते हैं तो वंदे भारत का किराया क्या आप दे सकते हैं? क्या आप वंदे भारत में रोज ट्रैवल कर सकते हैं? क्योंकि उसका जो किराया है वो अगर आप एक हज़ार किलोमीटर के लिए सड़क मार्ग से जाएंगे या फिर हवाई मार्ग से जाएंगे तो भी उससे ज़्यादा है। तो क्या ये आम आदमी की ट्रेन है? क्या ये सरकार आम आदमी की ट्रेनें चला रही है? क्या आम आदमी के लिए अब रेलवे रह गई है? क्योंकि जितनी पैसेंजर ट्रेनें हैं उनकी फ्रिक्वेंसी कम कर दी गई है, उनका संचालन जो जितनी बार वो चलती थी वो भी कम हो गया है। तमाम जो ट्रेनें हैं, जो एक्सप्रेस ट्रेनें हुआ करती थी, उनको स्पेशल नाम देकर उसे स्पेशल ट्रेन बनाकर कई गुना किराया वसूल किया जा रहा है। उसके बावजूद रेल की हालत इतनी ख़राब क्यों है? ये कारनामे, ज़बरदस्त कारनामे ये कर रहा है रेलवे, उसके बावजूद कोई कुछ नहीं बोलता। जबकि वो दौर था जब लालू जी मंत्री हुआ करते थे, तब अगर कोई भी यात्री ट्रेन पंद्रह मिनट लेट हो जाए तो तमाम यात्री गाली दिया करते थे। तमाम यात्री या जो भी वहाँ से सफ़र कर रहे होते थे वो अखबारों में आ जाता था कि लालू जी की ट्रेन लेट हो रही है, यानी कि वो उस पर छींटाकशी करने, उन्हें भला बुरा करने कहने में कोई कसर नहीं छोड़ते। तो इसे आप क्या कह सकते हैं, क्योंकि वो जो बंदा जो उस वक्त रेल मंत्री हुआ करता था वो obc का था, वो यादव था, तो उसे कहने में बड़ा आसान हो जाता था, क्योंकि आपके अनुसार उसे भला बुरा कहने का अधिकार आपके पास है। तो जातिगत रूप से आपको ये बुरा लगता था कि कोई इस बहुजन वर्ग का एक रेल का जो मंत्री है वो रेलवे को फ़ायदा दिला रहा है, वो आपसे पचता नहीं था और इसी वजह से आप उन्हें गाली दिया करते थे। लेकिन आज रेलवे की इतनी बुरी हालत होने के बावजूद कोई चूं नहीं करता। कारण सिर्फ और सिर्फ जातिवाद है।